हेलो दोस्तों कैसे हो आप आसा करते हैं आप सब खोश होंगे स्वास्त होंगे आज मैं फिर आई हूँ एक और नई रेस्पी के साथ तो इधर हम बनाने वाले हैं मटर पनीर वो भी बहुत ही स्वाधिस्त लगेगा और बहुत ही फटापट बनकर तयार होगा तो प्लीट मेर चाट टमाटर कुछ लेसन के करिया और इधर 5-6 हरी मिर्चे हैं और इधर ले लिए हमने सूकी मसाले इसमें सूका धनिया है खड़ा एक बड़ी लाइची है कुछ दाले काली मिर्च की है लॉंग है हरी लाइची है चार तीव टुकडे दालचीनी के है और चीरा है हमारा इसको भी कर लेंगे रोश्ट तो इधर हमारा तबा गरम हो गया उसमें डाल दीए हम खड़ी मसाले इसको कर लेंगे हम रोश्ट बस थोड़ी ही देर करना है जलाल नहीं है इससे जे है सब्जी का टेश्ट बहुत ही अच्छा आता है और इदर आप मेरे रुदाज में पनेव की सब्जी बना कर खाएंगे तो बहुत ही सौधिश्ट लगने वाली है इदर हो गया है दोश्ट इसको निकाल देंगे अब इसको हम मोटा मोटा पीस लेंगे और इधर में प्याज को कर डूंगी कद्दू कर्स जो फटा फट हो जाता है आप देख सकते इदर सबसे आशान तरीका है किसी चौपर की जरूरत नहीं है और चापू से काटने की भी जरूरत नहीं है पटा पट प्याज हमारा कश जाएगा जितना चाहों उतना पटा पट कश लोगे देख सकते हैं इसी तरह सारे प्याज को कश लेना है तो इधर मैंने मोटा मोटा प्याज कद्दू कश कर लिय लेशन में कर लिया रहराई में छे कट गई हमारी इसको शायट में रख देते हैं टमाटन को भी इस तरह से कट्व पश कर लिया तो हमने शाबोद खड़ी मसाले जो रोष्ट किये थे उसको पीस लिया हमने इधा हमारा कड़ाई में देखो गया करम उसमें डाल देंगे थोड़ा सा चीडा और डाल देंगे शाब को शिलाचन भी इसको बोल्डन ब्राज में तक बोल देंगे हमने मसाले बारेक इस तरह से लेए फीसा हिए इसका तेख उतना है है अगर इस तरह से करते हैं मुटा मुटा करह चाहाँ से तो पकती अच्छा क्छा द़था हहा तो पहलगी में विंए त्वर्डना कर देख Oriya तो चलिए उदार हमारा मसाला भून रहा है एदर हम पनीर को कट कर लेते हैं इस बड़े-बड़े साइट के टुप्डे कर लेंगी देख सकते हैं एदर मैंने पनेर को काट लिया हैं तो इदर आप बुझ सकते हैं हमारा प्याच अलका को लगा है और इसको अब और जून न न है और इदर हमारा प्याच लगन प्राउन होकर अच्छे से बुन गया है अब इसमें डाल देंगे हम टॉमाड़ और हरिमेज़् को बस्ता अच्छा सी निक्स कर देंगे अब इसमें रागें गदाम एक चम्माज हर्डी पाउडर एक चम्माज लादमिश पाउडर और नमक आप अपने टिस्ट की साथ से ले सकते हो तो इसमें मैंने तिर्चमश नमक डाल दिया है चम्माज भी हमारा बहुत छोटे साइच का है इस वाजय से तिर्चमश नमक हमें डाल दिया अब इसको कर दोली निक्स अब मसाला पीसा इना था है थोड़ा सा मसाला ही इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बचा लेंगे जमारी बातनों काम नहीं आएगा आएगा अब मसाला हाई इसमें डाल देंगे हम हरी मत्र जोड़ी हेल अच्छे से थोड़ी और पक्चा है दैसे तो यो बली है इसमें डाल देंगे बचार अब देंगे मसाला हमारा और अच्छे से पक्चा आए तो आप अधर देख सकते हमारा मसाला बढ़ गया है अब ग्रेवी बनाने के लिए हमने एक छोटा ग्लास पाई डाल दिया है आप इसमें एक बार आने तक इसको ऐसी छोड़ देना है कि पाने मी पक्चा है हमारा तो इधर ले लिया है हमने गोल्ली का पनीर मसाला तो इसी मसाले में इसको एट कर देंगे ज्यादा नहीं बस आधा चमच लेना है इससे पनीर का टेस्ट और भी अच्छा आएगा दोनों को मिक्स कर देती है तो इधर आप देख सकते हैं जो जो उसे ओवाल मालने लगा है बहुत अच्छे से हमारा मसाला ही पक्चिया और पाई डार ता बूल पक्चिया अब इसमें डार देंगे मसाले को इसको कर देंगे मिक्स और डाल देते हैं पनीर को इसको भी चला देंगे और से एक ओबा लाने तक और पकाएंगे पनीर के अंदरी मसाला अच्छे से शैट हो जाए और इसमें डाल देंगे हम बारी कटा हुआ हरा धनिया अब इसमें उबाल आ गई है हमें इसकी थोड़ी सी हल्की पत्ली ग्रेवी चाहिए थी आप चाहों तो इसको और काड़ा कर सकते हो तो मैं अपना शेक्रेट इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा डूप डाल देंगे जो उसका टेस्ट हल्वाई की भी टेस्ट को फीका कर देगा और बहुत ही स्वादिश्ट लगने वाला है तो अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी और इस पनीर की रैस्पी आपको अच्छी लगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लीज कमेंट करके जरूर बताएगा इ प्लीज रैस्पी आपको कैसी लगी तो इधर हमारी सब्सक्राइब बनकर हो गई एक तम रेड़ी तो प्लीज मुझे सपोर्ट कीजिए मुझे लिए एक मौका मिल जाए एटूप पर आने का और प्लीज आप लोग अपना ऐसा प्यार और सपोर्ट बनाए रखिये का और म प्लीज मुझे एक मौका जरूर दे तब तक के लिए बाए बाए श्री राधे राधे थैंक्यू सो मच